आम खाने के बाद भूलकर भी ना खाएं ये छह चीजें, वरना गल जाएगा आपका लीवर, सड़ जाएंगी आपकी आंतें और जान तक भी जा सकती है और आपको जिंदगी भर पछताना पड़ेगा। नमस्कार दोस्तों। दोस्तों आम खाना तकरीबन हर किसी का फेवरेट फल है। गर्मियों के मौसम में हर किसी को आम खाना बेहद पसंद है। आम खाने से हमारे शरीर को बहुत सारे फायदे भी होते हैं। आम में antioxidant, protein, vitamin A, B और सी की प्रचुर मात्रा होती है, जो हमारे शरीर को स्वस्थ रखने में बहुत अधिक सहायक है। लेकिन आपको आम खाते समय कुछ बातों का विशेष ध्यान रखना चाहिए। यदि आप इन बातों का ध्यान नहीं रखते हैं तो आपके शरीर को बहुत अधिक नुकसान हो सकता है। दोस्तों, यदि आप कुछ चीजों को आम खाने के तुरंत बाद खाते हैं तो इससे आपकी आंतें सड़ सकती हैं, आपका लीवर डैमेज हो सकता है, दोस्तों आपकी जान तक भी आ जा सकती है, आपकी मौत तक हो सकती है। ऐसी हैं ये चीजें, यानी आपको आम खाने के तुरंत बाद इन चीजों का सेवन नहीं करना चाहिए, इनमें सावधानी बरतनी चाहिए। तो आइए दोस्तों जानते हैं उन चीजों के बारे में कि कौन सी वो चीजें हैं। पहली, करेला। अक्सर लोग रात को खाने के बाद आम का सेवन करना पसंद करते हैं, लेकिन क्या आप जानते हैं कि करेला खाने के बाद आम का सेवन नहीं करना चाहिए। आम और करेला एक साथ ऐसा रिएक्शन देता है जिससे आपके शरीर में जहर फैलने लगता है, आपको उल्टियां भी आ सकती हैं, इससे आप बहुत अधिक बीमार पड़ सकते हैं, आपकी आंतें सड़ सकती हैं, जिससे आपको सांस लेने में तकलीफ हो सकती है और आपकी जान तक भी जा सकती है। इसलिए आपको करेला खाने के बाद आम का सेवन नहीं करना चाहिए, या फिर आम खाने के तुरंत बाद आपको करेले का सेवन भी नहीं करना चाहिए। हरी मिर्च। हरी मिर्च के ऊपर भी आम खाना सेहत के लिए हानिकारक होता है। आम खाने के तकरीबन चार घंटे तक हरी मिर्च का सेवन करने से बचना चाहिए। अगर आप आम खाने के थोड़े समय बाद मिर्च खा लेते हैं तो इससे आपके पेट में रिएक्शन होने लगता है। इससे पेट में जलन होने के साथ साथ हमें बहुत सारी पाचन से जुड़ी बीमारियां होने लगती हैं, हमारा लीवर भी डैमेज हो सकता है। लेकिन आप कच्चे आम के साथ हरी मिर्च की चटनी बनाकर खा सकते हैं, लेकिन आपको पके हुए आम के बाद, क्योंकि पके हुए आम की तासीर अलग होती है, उसके साथ आपको हरी मिर्च का सेवन नहीं करना चाहिए। रायता। आम खाने के ऊपर भूलकर भी दही या फिर रायते का सेवन आपको नहीं करना चाहिए। इन दोनों चीजों को खाने से भी रिएक्शन होता है और पेट की कई तरह की समस्याएं होने लगती हैं। दही से बनी चीजों के साथ भी आम खाने से बचना चाहिए, इससे आपकी आंतों और लीवर पर बहुत बुरा प्रभाव पड़ता है। पानी भी नहीं पीना चाहिए। आम खाने के तुरंत बाद आपको पानी नहीं पीना चाहिए। दरअसल आम खाने के तुरंत बाद पानी पीने से पेट में दर्द, गैस और एसिड बनने की समस्याएं पैदा हो जाती हैं। बार-बार ऐसा करने से आंतों में इन्फेक्शन का खतरा भी बढ़ जाता है, जो काफी गंभीर हो सकता है और आपकी आंतें सड़ने से आपकी जान तक भी जा सकती है। इसलिए आम खाने के आधे या फिर एक घंटे के बाद ही आपको पानी पीना चाहिए। कोल्ड ड्रिंक भी नहीं पीनी चाहिए। आम खाने के तुरंत बाद कोल्ड ड्रिंक पीना भी नुकसानदायक साबित होता है। बता दें कि आम में काफी शुगर पाई जाती है और कोल्ड ड्रिंक में भी बहुत अधिक शुगर होती है। ऐसे में अगर कोई व्यक्ति डायबिटीज का शिकार है तो उसके लिए आम और कोल्ड ड्रिंक का कॉम्बिनेशन काफी खतरनाक साबित हो सकता है। वैसे भी इन दोनों को साथ में पीने से, यानी आपने पहले आम खाया ऊपर से कोल्ड ड्रिंक पाया तो इससे आपके शरीर में जहर बनने का खतरा रहता है, क्योंकि एसिड और कार्बनिक एसिड मिलकर जहर का रूप ले लेते हैं, जिससे कि आपकी जान तक जाने का खतरा हो सकता है। अब आप में से बहुत सारे मेरे भाई बोलेंगे कि हम तो ये बहुत बार कर चुके हैं। तो दोस्तों, जैसे कि मैं पहले आपको बता चुका हूं कि कुछ चीजें स्लो पॉइजन का काम करती हैं और एक ऐसा ही वाकया चंडीगढ़ शहर के अंदर हो चुका है। ये बात आपने पेपर में भी जरूर पढ़ी होगी, न्यूज़पेपर में। इसकी कटिंग में मैं इस वीडियो में लगा रहा हूं ताकि आप देख सकें उन्होंने क्या किया था। आम खाने के बाद ऊपर से कोल्ड ड्रिंक पी ली थी और उससे वो बेहोश हो गए थे। उनको जब हॉस्पिटल ले जाया गया तो उनको इस बात की परेशानी हुई कि उनके शरीर में जहर फैल गया। तीखी मिर्च और मसाले वाली चीजों के साथ भी आपको आम का सेवन नहीं करना चाहिए। तीखी मिर्च और मसाले वाली चीजें खाना बनाने में इस्तेमाल होती हैं, लेकिन अगर आपने आम खाया है और तुरंत ही आप मसाले वाली चीजें या मिर्च वाली चीजें खाएंगे तो इससे आपके पेट और त्वचा के रोग आपको हो सकते हैं। इसलिए आगे से आप जब भी आम खाएं तो इन चीजों का प्रयोग ना करें। और दोस्तों, ये तो हो गई वो चीजें जिन आम खाने के बाद या आम खाने से पहले आपको नहीं खाने चाहिए, लेकिन आपको आम खाते समय भी कुछ चीजों का ध्यान रखना चाहिए। दोस्तों, आम में काफी मात्रा में फाइबर होता है। अगर आप इसे ज्यादा मात्रा में खा लेते हैं तो इससे डायरिया होने की संभावना रहती है, इसलिए आपको सीमित मात्रा में ही आम का सेवन करना चाहिए। आम में बहुत अधिक मात्रा में शुगर मौजूद होती है, इसलिए खाली पेट सामान्य से अधिक आम खाने से वजन बढ़ने की समस्याएं भी हो सकती हैं। आर्थराइटिस की समस्या से जूझ रहे लोगों को भी बहुत कम मात्रा में आम खाना चाहिए, क्योंकि इससे उनका दर्द बढ़ जाता है। खासतौर पर डायबिटिक लोगों को इसे बहुत ही कम मात्रा में खाना चाहिए, क्योंकि इसमें शुगर लेवल इसमें उनका हाई हो जाता है इनको खाने से। ज्यादा आम खाने से भी गैस की समस्या और ब्लोटिंग हो सकती है, इसलिए आपको अधिक मात्रा में आम का सेवन नहीं करना चाहिए। ज्यादा आम खाने से शरीर में रक्त शर्करा की अधिकता बढ़ जाती है, जिससे आपका शरीर बीमारियों का घर बनता है। इसके अलावा इसे ज्यादा खाने से कैलोरीज की मात्रा भी बढ़ जाती है। वैसे भी दोस्तों, किसी भी चीज का आपको अधिक मात्रा में सेवन नहीं करना चाहिए। किसी भी चीज को आप सीमित मात्रा में खाएंगे तो उसका हमारे शरीर के लिए फायदा ही फायदा होगा, लेकिन यदि आप रोटी भी अधिक खाएंगे तो उसका भी आपके शरीर के लिए नुकसान ही होता है। तो दोस्तों, आप भूलकर भी इन चीजों को आम खाने से पहले या बाद ना खाएं और आम खाते समय इन बातों का विशेष ध्यान रखें। तो दोस्तों, यह थी हमारी वीडियो। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज लाइक और शेयर जरूर कीजिए। इसके साथ में आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए और सब्सक्राइबर बटन के साथ जो बेल का आइकॉन है उसको भी दबा दीजिए, ताकि आपको हमारी सभी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आते रहे। धन्यवाद दोस्तों।